सबसे पहले मैं Samta Awaaz न्यूज़ चैनल का बहुत बहुत साधुवाद करना चाहूँगा। और जो आपने अभी मुझसे पूछा है कि दो समुदाय आमने सामने हैं, इस समय पर एक माहौल पूरे देश में ही चल रहा है। ज़बरदस्ती श्री राम बुलवाना, ज़बरदस्ती किसी के मस्जिद पे झंडे लगाना, या फिर ज़बरदस्ती किसी के साथ करना, अपनी तानाशाही चलाना, अपनी रूढ़वादी व्यवस्थाओं को ज़बरदस्ती थोपना, ये मेरे हिसाब से मानवता नहीं है। जब दो समुदाय आमने सामने हैं तो फिर भी एक शांति का भाव होना चाहिए, पर वो शांति का भाव इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि मान सम्मान की बात आती है। एक तरफ यह है कि जब उन्होंने आपकी रैली को देखा, उन्होंने अजान बंद कर दी, माइक बंद कर दिए, उसके बावजूद भी आप जयंती निकाल रहे हैं और मस्जिद पर झंडे लगा रहे हैं और पथराव की बात कर रहे हैं, किधर से शुरू हुआ है ये मुझे जानकारी नहीं है। और अब तक दिल्ली पुलिस ने क्या उस पर कार्रवाई की है, ऐसा लगता है जांच और पड़ताल चल रही है। लेकिन मैं ये कहूँगा, माहौल पूरे देश का इस समय पर सिर्फ और सिर्फ भगवाधारियों की तरफ से कहीं ना कहीं दूसरे समुदायों को नीचा दिखाने का मकसद है।
तो भंते जी, इसमें बुद्ध के विचार का समावेश हो सकता है क्या? इन ये जो धर्मावलंबी लोग हैं, क्या इनके हृदय को परिवर्तित किया जा सकता है या राजनीति चलती रहेगी, धर्म के ऊपर इस देश के अंदर खून बहता रहेगा?
देखिए, बुद्ध के संदेश को तो अपनाना ही पड़ेगा, क्योंकि बुद्ध का संदेश एक ऐसा है, शांति के नए नए मार्ग देता है और शांत प्रिय होने के लिए हमें बुद्ध की शरण में जाना पड़ेगा। लेकिन अब आ जाइए आप समुदाय के ऊपर, तो मोहम्मद साहब ने भी शांति का पैगाम दिया है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह आ रही है कि इस समय वर्तमान में बौद्धों पर भी अत्याचार कम नहीं हो रहा है। विदेशों में बुद्ध की बात की तो जाती है, भारत में हमारे देश के प्रधानमंत्री जी बुद्ध की बात करते तो हैं, लेकिन बुद्ध के उपदेशों को कहीं ना कहीं अनदेखा करते हैं। यदि वो बुद्ध की शरण में आ जाएं और बुद्ध की बात को मान लें तो बुद्ध का तो मार्ग ही शांति का मार्ग है। आज कोई भी युद्ध समाप्त करने के लिए बुद्ध की जरूरत पड़ेगी उनको, परंतु राजनीतिक जो इस समय रोटियां सेकने वाले नेता हैं, वो ये चाहते हैं कि कहीं ना कहीं आग जलती रहे, कहीं ना कहीं दंगे फसाद होते रहें, क्योंकि उन्हें बोलने का मौका मिलेगा। और बोलने का मौका मिलता है कैसा, वो सब कुछ विपक्ष पर थोपते हैं और पुरानी सरकारों पर थोपते हैं। अपने काम को, जो उन्होंने काम कुछ किया ही नहीं है, अपने नकारात्मक सोच को जो इन्होंने अब तक, जैसे रोजगार पर कोई बात करने को तैयार नहीं, सुरक्षा पर बात करने को तैयार नहीं, देश की बहु बेटियों की इज्जत मान सम्मान के ऊपर कोई बात करने को तैयार नहीं। युवा जो आज बेरोजगार होकर के आत्महत्या कर रहा है, इस पर किसी के पास कोई सवाल जवाब नहीं है। सिर्फ एक ही मामला रह गया है, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम। देखिए, हिंदू मुस्लिम, मैं ये जानता हूँ कि हिंदू समाज में भी आज बहुत बड़ी पैमाने पर बेरोजगारी बढ़ रही है, मुस्लिम समाज में भी बेरोजगारी बढ़ रही है। भारत के किसी भी समुदाय को ले लीजिए, किसी संप्रदाय को ले लीजिए, किसी भी जाति को ले लीजिए, किसी भी मतलब धर्म को ले लीजिए, सबको आवश्यकता इस समय रोजी और रोजगार की और रोटी की है, उस पर कोई बात नहीं करता है। धर्म के गीत गा करके हमारे पेट नहीं भर जाएंगे। सवाल ये आ रहा है कि जहांगीरपुरी का मामला आज पूरा देश जान गया, विदेशों में भी इसकी खबर जा चुकी है और मामला अभी भी शांत होने को तैयार नहीं है। कटाक्ष एक, एक दूसरे के ऊपर करते जा रहे हैं। आप अच्छी तरह से जान लो कि यही मामला नहीं है। एक तरफ भीम जयंती निकलती है, भीम जयंती बड़े शांत प्रिय होकर के निकलती है, क्योंकि एक बात अच्छी है कि भारत में जो बौद्ध रहते हैं वो शांति का संदेश देते हैं सभी लोग, पदयात्रा निकाल करके, प्रात प्रभात फेरी निकाल करके, उनका एक ही नारा होता है, शांत प्रिय बुद्धं शरण गच्छामि, धम्मं शरण गच्छामि, संघं शरण गच्छामि। और वो कभी भी राष्ट्र की संपत्ति को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचाते। बौद्ध एक अच्छे संस्कारों की पहचान बताते हैं। और मैं ये कहूँगा कि चाहे वो उत्तर प्रदेश के कांड हो, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे मुसलमान के साथ हो, ईसाइयों के साथ हो, जैनों के साथ हो, हिंदुओं के साथ ही क्यों ना हो, लेकिन अब अत्याचार मेरे हिसाब से बंद होना चाहिए, क्योंकि आपका लक्ष्य था एन कैन प्रकैन, कैसे भी करके सत्ता को हत्याना, तो वो तो आपने ईवीएम के दम पर चारों तरफ राज पाठ पा लिया है और आपकी सरकार एकदम नकारा साबित हो गई है। पूरे देश के सामने भगवाधारियों का और बीजेपी के नेताओं का मुंह नहीं है कि ठीक से बात कर लें, क्योंकि उसका रीजन है, वो किसानों की बात करेंगे जवाब नहीं है, वो लखीमपुर कांड की बात करेंगे जवाब नहीं है, हाथरस कांड की बात करेंगे जवाब नहीं है, ऊना कांड की बात करेंगे जवाब नहीं है, रोहित वेमुला का कांड की बात करेंगे जवाब नहीं है, बौद्धों पर अत्याचार हो रहे हैं उनसे न्याय की बात करेंगे जवाब नहीं है, ईसाई हो, जैन हो, पारसी हो, यहूदी हो, मैं सभी भारतवासियों के लिए कहता हूँ कि आप लोग इन नेताओं से सावधान रहें जो नेता सिर्फ और सिर्फ आपको झूठे सपने दिखाते हैं, झूठ बोल करके आपसे वोट लेते हैं, विकास के नाम पर वोट लेते हैं, उन्नति के नाम पर वोट लेते हैं और भारत को एक करने के नाम पर वोट लेते हैं, और जब वोट इनको दे दिया जाता है उसके बाद ये अपनी तानाशाही चलाते हैं, अपनी गुंडागर्दी चलाते हैं, अपनी मनचाही बात करते हैं, कोई किसी को सुनने को तैयार ही नहीं है। एक बच्ची मोदी नगर, मुरादनगर की घटना भी सामने आई गाजियाबाद ज़िले की। एक बच्चे बच्चे की मृत्यु हो गई बच्चे की, और उस पर एसडीएम महोदया इस तरीके से धमकी दे रही हैं जैसे कोई जवाब नहीं। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, हमारे अधिकारियों को कम से कम थोड़ा धैर्य रखना चाहिए, कम से कम बात करने की सभ्यता होनी चाहिए। आप पीसीएस ऑफिसर हैं, आईएएस ऑफिसर हैं, आपके पास सभ्यता नहीं होगी तो फिर किसके पास होगी? लेकिन कारण है क्योंकि उनको कहीं ना कहीं घमंड है कि सरकार हमारी चल रही है। मैं एक बात कर, बोलना चाहता हूँ पूरे देशवासियों को, मेरे प्रिय मित्रों, मेरा किसी भी बीजेपी से, कांग्रेस से, सपा से, बसपा से, आम आदमी पार्टी से कोई मेरा मतभेद नहीं है, लेकिन भारत की जनता जिस पार्टी को चाहती है सम्मान दे देती है। लेकिन जब भारत की जनता ये जान जाती है कि इसने मेरे वोट का, मेरे विश्वास का, मेरे यकीन का, मेरे हृदय की भावनाओं का गला घोटने का काम किया है, तो ये भारत की जनता उस नेता को मिट्टी में मिलाने का काम करती है जो नेता हमारी जनता के साथ खिलवाड़ करता है। और मैं इस भारत, इस मामले में अपनी भारत की जनता को बहुत बहुत साधुवाद देना चाहूँगा। अभी तक अनदेखी चल रही है, चलने दो। अभी बेरोजगारी बढ़ रही है, बढ़ रही है। अभी सुरक्षा मामले कोई सुरक्षा की तो बात ही मत करो। बस सिर्फ एक बात आती है कि यहाँ बुलडोजर चला, वहाँ बुलडोजर चला। अमीरों पर कभी बुलडोजर चला, चलाने का कोई दम है? या सैकड़ों बस्तियाँ उजाड़ दी, ये क्या है? आगरा के अंदर आए दिन टूट फूट हो रही है, क्या है? जहांगीरपुरी में तमाम मंदिर बने पड़े, मतलब झोंपड़ी तोड़ दी, मस्जिद तोड़ दी, और भी कुछ तोड़ दिया, लेकिन वहाँ मंदिर बना हुआ है, उसे टच करने का वजूद नहीं है। तो ये पक्षपात अच्छी बात नहीं होती है। आपको सभी लोगों ने वोट दिया, विश्वास के साथ दिया, सभी ने इसलिए चुना था कि अच्छे दिन आएंगे। पंद्रह लाख का लालच आपने दिया, अच्छे दिन का वादा आपने किया, काले धन के वादा आपने किया, रोजगार देने का वादा आपने किया, दो करोड़ लोगों को रोजगार देने की बात आपने की, किसी और ने नहीं कहा। और फिर बाद में पत्रकारों से हमारे देश के मंत्री लोग कहते हैं कि चुनाव जीतने के लिए ये जुमले छोड़े जाते हैं। कितनी शर्म की बात है। यानी आप झूठ बोल करके सत्ता पे काबिज हो रहे हैं और जिन लोगों के साथ झूठ बोला है वो लोग आज दद्दर की ठोकरें खा रहे हैं। आपको शर्म आनी चाहिए, आप लोगों को तो त्याग पत्र दे देना चाहिए, आपको तो आने वाली पीढ़ियां कभी माफ़ी नहीं करेंगी। अरे कम से कम आपको दोबारा मौका मिला है, उत्तर प्रदेश में मिला है, देश में मिला है, अब आपके पास है। कब तक आप पिचहत्तर साल, पिचहत्तर साल, सत्तर साल, बहत्तर साल बोलते रहोगे? सब कुछ चेंज कर लिया। अभी तो हम एक बात देखते हैं कि बस एक नई परंपरा डाली, कौन सी? सूर्य अस्त होने के बाद देश के प्रधानमंत्री लाल किले से संबोधित करेंगे। अरे क्या हो रहा है ये? तिरंगा झंडे का सम्मान पूरा देश का गौरव है। हमारे देश में जब किसी बच्चे से तिरंगा के बारे में पूछा जाता था, जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है, उसको छब्बीस जनवरी के दिन और पंद्रह अगस्त के दिन सम्मानजनक लगाया जाता था और सूर्य अस्त होने से पहले उसको हटाया जाता था, सूर्य उदय होने के बाद उसको लगाया जाता था और उसको बड़े सम्मानपूर्वक लोग सलामी देते थे। आज हर चौक पर हर गली में तिरंगा झंडे का अपमान हो रहा है, रात भर टंगा रहता है और तिरंगे झंडे का अपमान तो हो ही रहा है। सबसे बड़ी बात बात यह है कि हमारे वीर और सपूत जो हमारे देश के लिए जिन नेताओं ने, जिन वीरों ने, जिन सेना ने अपने जीवन की आहुति देकर, अपने प्राणों की आहुति देकर इस देश को सींचने में और आज़ादी दिलाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, अपने आप को समर्पित कर दिया, आज उनकी भावनाओं का भी खुलेआम सरेआम अपमान हो रहा है। और ये बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का नाम का जो ढिंढोरे पीटते हैं, मैं आम आदमी पार्टी से पूछता हूँ, क्या आम आदमी पार्टी ने आठ राज्यसभा के एमपी बनाए तो आठ राज्यसभा के एमपीओ में से सुरकास्ट का एक भी एमपी क्यों नहीं बनाया? एक बात। दूसरी बात, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की जयंती आप मना रहे हैं सरकारी तौर पर, लेकिन बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के अनुयायी बेरोजगार घूम रहे हैं, उनकी सुरक्षा आपके पास नहीं है, आपकी रक्षा सुरक्षा उन लोगों को देने की आप बात भी नहीं करते हो। मुझे उम्मीद है कि कम से कम आम आदमी पार्टी के अंदर अभी दर्द है, पीड़ा है, वो कम से कम दर्द समझती है। कितना समझती है ये मैं नहीं जानता। बाकी पार्टियां, जो पार्टियां वजूद में हैं भी, उन्हें कोई पूछ नहीं रहा है, लेकिन आम आदमी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस और एक आपकी झारखंड मुक्ति मोर्चा, ऐसी सरकारें हैं, जहाँ जहाँ सरकार हैं, विचार विमर्श करने वाली सरकार हैं, मानवतावादी सरकार हैं, अच्छे सिद्धांतों को अपनाने वाली सरकार हैं, कहीं ना कहीं बुद्ध के मार्ग पर चलने वाली सरकार हैं, उनको कम से कम अपने अपने राज्यों में सही मायने में उनके विकास के बारे में, उनके रोजगार के बारे में, उनकी रक्षा के बारे में, उनकी सुरक्षा के बारे में सोचना चाहिए। मैं ज़्यादा ना कहते हुए यही कहूँगा कि मंदिर मस्जिद के झगड़े को अब बंद करो। मस्जिद और मंदिर के झगड़े को बंद करोगे तो परस्पर शांति आएगी। मुसलमान और हिंदू एक साथ बैठ करके एक साथ मिलेंगे, गले मिलेंगे। और हमारे देश की परंपरा रही है, हर व्यक्ति एक दूसरे के व्यक्ति का सम्मान करता है। ऐसा नहीं है कि 2014 से पहले इस देश में हिंदू नहीं रहते, मुस्लिम नहीं रहते, बौद्ध नहीं रहते, ईसाई नहीं रहते, पारसी नहीं रहते, जैन नहीं रहते, वहाई नहीं रहते, सभी रहते हैं। एक दूसरे के सुख दुख को भी समझते हैं, एक दूसरे के सुख दुख के साथी भी बनते हैं। लेकिन चंद स्वार्थी नेताओं ने आकर के बीच में जहर घोलने का काम किया है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे भारत की जनता उनसे सचेत रहेगी, जागरूक रहेगी। ऊपर वो लड़ते रहें, लड़ने दो, लेकिन आपसी मतभेद पैदा मत करो, आपसी व्यवहार खत्म मत करो, क्योंकि कल को जब आपका पड़ोस में कोई बीमार पड़ेगा तो एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी की मदद करता है, कोई मंत्री मदद करने नहीं आता है। इसलिए मेरे मित्रों, मैं एक बात कहूँगा कि नेता अपनी चंद रोटी सेकने के चक्कर में स्वार्थ की खातिर वो आपको लड़ाने का काम करेंगे, भिड़ाने का काम करेंगे, कत्लेआम करवाने का काम करेंगे। और इतना ही नहीं कि जो सच बोलने की आवाज़ उठाएगा उसके गले को दबाने का काम करेंगे। फिर भी आपको आवश्यकता है, आगामी भविष्य में बहुत सारे चुनाव होने वाले हैं, ऐसी बात नहीं है। सब एक होकर के जो लोग आज आपके वोट का दुरुपयोग कर रहे हैं, आप उनको ऐसा सबक सिखाओ कि वो दोबारा उस लायक बचे ही ना। एक अच्छी सत्ता चुनना हम सब नागरिकों का कर्तव्य है। आप सभी को बहुत बहुत साधुवाद। जय भीम, जय भारत।
सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।